हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हमने यहाँ पर पीईटी का टेस्ट, जो कि पीईटी में आपको हिंदी और जीके ये हम आपको सॉल्व करवा रहे हैं। डेली शाम को पाँच बजे क्लास होती है और हर एक वीडियो में आपको यहाँ पर देखो डेट भी डाल देते हैं ताकि प्लेलिस्ट के माध्यम से क्रम से, ठीक है, क्रम से सभी वीडियो आप देखते चलिए। पहली बार में आपको पीईटी क्वालिफाई करना है, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो चलते स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और पसंद आता है तो वीडियो को भी लाइक करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न जो कि हिंदी का है, स्थावर का विलोम क्या है? कई बार हमने आपको पढ़ाया भी है, स्थावर का विलोम क्या होता है। तो स्थावर का क्या हो जाएगा? ऑप्शन राइट, स्थावर का बनता है जंगम। बिल्कुल सही जवाब है, जिसका भी जवाब सी आया है बिल्कुल सही है। स्थावर का विलोम क्या होता है? जंगम होता है। जंगम, जंगम का अर्थ होता है जो स्थिर नहीं रहे और स्थावर मतलब होता है जो स्थिर रहे। क्लियर है ना? चलिए अगला पूछा गया है, ये फल उसके लिए है, इस वाक्य में रेखांकित अंश क्या है? मतलब यहाँ पर जो अंडरलाइन किया गया है उसके लिए, तो वही यहाँ पर देखो उसके लिए मतलब उसके मतलब क्या हुआ, एक ही व्यक्ति होगा, एक ही तो होगा ना। यहाँ पर अगर बोल देता उनके लिए तो बहुवचन हो जाता, यहाँ पर उसके लिए है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन में कौन सा आपका सही हो जाएगा, तो उसके आपका अन्य पुरुष हो जाएगा, एक वचन और आपका संप्रदान, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए बन जाएगा, ऑप्शन क्लियर हो जाएगा ए नंबर। अगला पूछा है सव्यसाची शब्द के लिए एक शब्द बताइए। सव्यसाची शब्द के लिए एक शब्द बताना है और सव्यसाची के लिए होता है बाएं हाथ से काम करने वाला। याद रखिएगा ऑप्शन जिसका बी है क्लियर हो जाएगा, ऑप्शन बी बाएं हाथ से कार्य करने वाले को सर्वसाची कहते हैं। आप देखते होंगे बहुत लोग बाएं हाथ से कार्य करते हैं। और याद रखिए एक पॉइंट, एक पहचान होती है, जब भी व्यक्ति बाएं हाथ का होता है तो अगर जब भी वो पैंट पहनता है, एक व्यक्ति की बात कर रहे हैं, जब वो पैंट पहनता है तो वो बाएं पैर से ही पहनेगा, लेकिन जो दाएं हाथ से कर, कर, करते हैं कोई भी कार्य तो वो दाएं दाएं वाले से पैर पड़ेंगे। समझ में आ रहा है ना? ये एक पहचान होती है, मतलब 90% लोग ऐसे ही होता ही है, ठीक है। अगला पूछा गया है सीआर का तत्सम क्या है? सीआर का तत्सम क्या है? सीआर का तत्सम क्या बनेगा? चलिए सीआर का जवाब दीजिएगा, कुछ लोगों के आ भी गए जवाब, बहुत अच्छे। यहाँ पर आपका हो जाएगा सीआर का हो जाएगा श्रगाल, ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर डी हो जाएगा, यहाँ पर डी को लगाइएगा भाई, डी को लगाइएगा, ठीक है, ऑप्शन डी आपका हो जाएगा। अगला पूछा गया है इनमें से किस वाक्य में पूर्वकालिक क्रिया का प्रयोग हुआ है? पूर्वकालिक क्रिया मतलब कि एक कार्य हो चुका होगा, दूसरे कार्य में वो जाने वाला होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका जवाब बताइए कौन सा हो जाएगा? ठोकर लगते ही लड़का बेहोश हो गया, नहीं।
विद्यार्थी पढ़ेंगे तो पास होंगे, इसमें कोई कार्य अभी तो हुआ नहीं है, सिर्फ बोला ही जा रहा है। तीसरा है श्याम दूध पीकर घूमने जाता है, मतलब एक क्रिया देखिए दूध पी लिया है अब घूमने जाता है, ऑप्शन सी आपका हो जाएगा राइट। ठीक है, चलिए अगला पूछा गया है, गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला, गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला के लिए एक जवाब देना है। सिक्स का जवाब क्या बनेगा? चलिए सिक्स का ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है, अंतेवासी होता है, अंतेवासी। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। ठीक है, सी नंबर। अगला पूछा गया है, उत्तर गई लोई तो क्या करेगा कोई, कहावत का सही अर्थ बताना है। उत्तर गई लोई तो क्या करेगा कोई, कहावत का अर्थ बताना है। मतलब कह सकते हैं अगर इज्जत है ना, यहाँ पर बेशर्म हो चुके व्यक्ति को इज्जत गंवा देने का भय नहीं रहता है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कौन सा? डी हो जाएगा। बेशर्म हो चुके व्यक्ति को इज्जत गंवाने का भय नहीं रहता है, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला है, कृदंत प्रत्यय किसके साथ जुड़ते हैं? देखिए काफ़ी अच्छा प्रश्न है। कृदंत प्रत्यय क्या होते हैं? वे प्रत्यय जो क्रिया अथवा धातु के साथ जुड़ते हैं, वे प्रत्यय जो क्रिया अथवा धातु के साथ जुड़ते हैं उन्हें कृदंत प्रत्यय बोलते हैं। तो आपका जवाब क्या हो जाएगा? जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका सी, यहाँ पर आपका धातु हो जाएगा। ठीक है ना। वहीं पर एक तद्धित प्रत्यय होता है। तद्धित प्रत्यय क्या होता है? जो प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के साथ जुड़ते हैं उन्हें तद्धित प्रत्यय कहते हैं। ठीक है ना, क्लियर हो गई परिभाषा। चलिए अगला है, जनार्दन किसका पर्यायवाची है? जनार्दन किसका पर्यायवाची है? तो याद रखिए जनार्दन, जनार्दन आपका हो जाएगा विष्णु का पर्यायवाची, ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर सी, यहाँ पर आपका विष्णु का हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा है, नीचे दिए गए शब्दों में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? चलिए पहचान कीजिए किसकी वर्तनी शुद्ध है। दस का जवाब देना है, दस का जवाब देना है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए यहाँ पर आपसे दिया है जागृति, तो देखो जागृत जो होता है गा में इस प्रकार का होता है जागृति, है ना। मतलब कह सकते हैं अगर लिखोगे, अगर लिखोगे तो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर इस प्रकार से आपका आ जाता है, मतलब कृष्ण वाला आपका लग जाता है। ठीक है, मतलब कि पहला ही पॉइंट आपका यहाँ पर गलत हो गया। आपका पूजनीय दिया है तो भैया ये शब्द आपका यहाँ पर गलत दिया गया है। अंतर्ध्यान दिया है, नहीं अंतर्धान, अंतर्धान होता है, अंतर्धान होता है, मतलब कह सकते हैं कि अगर आप लिखते हैं अंतर्धान तो आपका अंतर मतलब ना यहाँ पर हो जाएगा, और इसके बाद आपका धा, और इसमें आपका हो जाएगा अंतर्धान, यहाँ पर आपका ना हो जाएगा अंतर्धान। मतलब कह सकते हैं कि ये भी कहीं ना कहीं आपका गलती है, ध्यान नहीं होता है धान, अंतर्धान। ठीक है, और डी दिया है अभ्यारण्य, जो कि डी नंबर आपका सही हो जाएगा अभ्यारण्य। क्लियर हो गया। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है निर्दय का विलोम शब्द बताइए। निर्दय का विलोम शब्द आपको बताना है, निर्दय का विलोम शब्द क्या हो जाएगा?
चलिए यहाँ पर आपका जवाब क्या बनेगा? निर्दय का हो जाएगा सदय, निर्दय का सदय हो जाएगा। निर्दय मतलब होता है दया रहित, सदय मतलब होता है दयावान। तो यहाँ पर आपका जवाब कौन सा बनेगा? डी नंबर, यहाँ पर सदय हो जाएगा, डी सदय हो जाएगा। अगला है सट पद का पर्यायवाची। सट पद का पर्यायवाची, सट मतलब होता है छह, छह पैर, तो छह पैर वाला जो आपका होता है उसे बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं? भ्रमर, ठीक है। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, भ्रमर हो जाएगा। अगला पूछा गया है जिसके पास कुछ ना हो, माफ करिए, चलिए जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए उपयुक्त शब्द कौन सा है? जिसके पास कुछ ना हो, और जिसके पास कुछ नहीं होता है उसको बोलते हैं अकिंचन। क्या बोलते हैं भाई? अकिंचन। ऑप्शन आपका बी अकिंचन हो जाएगा। अगला पूछा है शुद्ध वर्तनी का चयन करना है, थोड़ा सा टफ हो सकता है, यहाँ पर जवाब दीजिए अछुंड कैसे लिखा जाएगा। आप यहाँ पर ऑप्शन किसको सही करेंगे, किस ऑप्शन को लॉक करेंगे? तो यहाँ पर याद रखिएगा आप लोग इसको मत लगाइएगा, इसको लगाइएगा। अछुंड इस प्रकार से होता है, अछुंड यह नहीं होता है, ये होता है, ठीक है। अछुंड मतलब होता है अखंडित या कह सकते हैं समूचा। तो आपका जवाब हो जाएगा सी वाला, ठीक है, ये आपका हो जाएगा सी वाला। अगले प्रश्न आते हैं, कह आपसे तत्धन संकर संधि विच्छेद से बनने वाला शब्द कौन सा है? हमने आपको एक व्यंजन संधि में रूल पढ़ाया था, व्यंजन संधि में रूल पढ़ाया था कि जब इस प्रकार से आपका हो और यहाँ पर सा हो तो ये जो सा होता है ये आपकी छा में परिवर्तन होता है और आधा ता जो होता है वो आपके चा बन जाता है। तो यहाँ पर आपका पंद्रह का जवाब ए आपका हो जाएगा, आपका हो जाएगा तच्छंद कर, ठीक है। तो ऑप्शन रेड आपका यहाँ पर ए हो जाएगा, ये आपका व्यंजन संधि, ये रूल होता है, ठीक है। अगला पूछा गया है मुखावयों के निकट आने के संग आने से संघर्ष के पश्चात प्रकट होने वाली ध्वनि कौन सी है? मुख अवयवों के निकट, जैसे मुख के पास आते हैं, निकलने के वाले होते हैं तो वो संघर्ष हो जाते हैं, और जब संघर्ष हो जाते हैं तो ऐसी ध्वनि होती है, ऐसी ध्वनि को बोलते हैं ऊष्म व्यंजन। क्या बोलते हैं? ऊष्म व्यंजन। ऑप्शन आपके यहाँ पर डी हो जाएगा, उष्ण व्यंजन, है ना। उष्ण व्यंजन आपके होते हैं कौन? सा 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 और आपका हा। अगला पूछा गया है, कह रहा है आपसे सावधानी शब्द में कौन सा प्रत्यय है? सावधानी में कौन सा प्रत्यय है? सावधानी, आनी, आनी, क्या निकल रहा है? सावधानी निकल रहा है या बड़ी निकल रही है? जवाब दीजिए सावधानी, सावधानी जल्दी जवाब दीजिए। चलिए इसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, कुछ लोगों के, चलिए इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, जो ऑफलाइन देख रहे हैं तो भी जवाब दीजिएगा।
चलिए, सबरी प्रतिदिन राम की प्रतीक्षा करती है, वाक्य का सही भेद बताइए। सबरी प्रतिदिन राम की प्रतीक्षा करती है, यहाँ पर देखो संदेह तो होगा नहीं, प्रश्न ये भी नहीं है, आज्ञा नहीं है, यहाँ पर ऑप्शन बी विधानार्थक आपका भेद हो जाएगा, ऑप्शन आपके यहाँ पर बी बनेगा। अगला पूछा है, देह लता इस सामसिक पद में कौन सा समास है? देह लता, देह लता मतलब कह सकते हैं देह रूपी लता, देह रूपी लता, और रूपी शब्द जो लगा होता है वो आपका होता है कर्मधारय समास में। तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ये हो जाएगा कर्मधारय समास। कर्मधारय समास की हमने दो तीन पहचान भी आपको बताया है, जैसे महाशब्द आपको लगा दिया जाए, जैसे महात्मा हो गया है ना, जैसे आपका होता है रूपी शब्द आपका होता है रूपी, रूपी भी आपको इसी मिल जाता है, देह रूपी होता है, है ना, क्रोधाग्नि, क्रोध रूपी अग्नि, है ना, ऐसे शब्द आपको इसी में देखने को आपको मिलेंगे। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, पित्राज्ञा शब्द का सही संधि विच्छेद बताइए। पित्राज्ञा का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? बीस का जवाब देना है पित्राज्ञा। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, देखो ऋषि होता है, ऋषि होता है ना, ऋषि और प्लस बड़ा, अर्थात ऑप्शन आपका सी, यहाँ पर आपका सी हो जाएगा, पितृधन आज्ञा हो जाएगा सी नंबर। क्लियर है। अगला पूछा गया है, कह रहा है अनस्वर शब्द के लिए एक शब्द। देखो यहाँ पर नस्वर नहीं दिया है, ईश्वर को ना मानने वाला ये नहीं पूछा गया है, क्योंकि यहाँ पर नस्वर मतलब होता है ना, लेकिन यहाँ पर आ जोड़ दिया गया है, आ जोड़ दिया गया है तो आपका अर्थ बदल गया। अनस्वर मतलब होता है नष्ट ना होने वाला, अनस्वर मतलब होता है नष्ट ना होने वाला, नष्ट ना होने वाला, ऑप्शन सी आपका हो जाएगा नष्ट ना होने वाला। जो प्रश्न आपके लिए नया लगे उसे स्क्रीनशॉट लीजिएगा, जिसमें कंफ्यूज हो उसका भी स्क्रीनशॉट लीजिए और उसे चेक भी कर लिया करिए, ठीक है। चलिए, वह श्रेष्ठ उपासक है में विशेष बताइए, वह श्रेष्ठ उपासक है, तो इसमें विशेष से पूछा है, विशेष मतलब जिसकी विशेषता। यहाँ पर देखो क्या है भाई, उपासक है ना, क्योंकि श्रेष्ठ एक गुण होता है, ये तो विशेषण हो जाएगा, तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका उपासक बन जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से क्रिया विशेषण है। क्रिया विशेषण देखकर ही जवाब दे सकते हैं। हमने आपको बताया है जब भी कभी दुरुक्ति वाले वर्ण आते हैं, दुरुक्ति मतलब होता है धीरे धीरे, है ना, बोलते हो ना, यहाँ पर जब कोई शब्द लिखते हो तो आप लोग ऐसे लगा देते हो, है ना, वही आपके दुरुक्ति होते हैं। ऑप्शन आपका बी धीरे धीरे में आपका हो जाएगा क्रिया विशेषण। अखरोट का तत्सम शब्द क्या है? अखरोट, खा का परिवर्तन छा में होता है। अब आप बताइए, अच्छोट कर दिया जाए, अच्छावट कर दिया जाए, क्या किया जाएगा? चलिए अच्छावट मत करिएगा क्योंकि अच्छावट मतलब होता है अखाड़ा, लेकिन यहाँ पर आप सही करेंगे कि इसको ऑप्शन बी अच्छोट कर देंगे, अच्छोट, ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। क्लियर है। अगला पूछा गया है, निम्न में से कौन सा प्रकंपित वर्ण है? प्रकंपित वर्ण कौन सा है? प्रकंपित वर्ण कौन सा है? प्रकंपित मतलब क्या होता है भाई? प्रकंपित मतलब होता है जो वर्ण बोलते समय बार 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 जल्दी से कहे, जैसे आप रा रा बोलते हो तो जीभ क्या होती है, बहुत जल्दी वाइब्रेट करती है करती है ना ऊपर नीचे, आपका यहाँ पर ए हो जाएगा, रा आपका हो जाएगा, है ना। वहीं पर जो ये होता है वो पार्श्विक होते हैं, ये जो आपके होते हैं ये आपके अर्धस्वर में आ जाते हैं, हमने बताया इनको अर्धस्वर में भी रखते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है जो कि आपका जीके से आपका है, कह रहा है द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? इक्यावन का जवाब देना है, द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? चलिए जवाब दीजिएगा, सभी लोग जवाब दीजिए, एक साथ जवाब दीजिएगा अगर आ रहा है, और नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, हम तो बताने के लिए हैं ही यहाँ पर, है ना। चलिए तो यहाँ पर आपका हो जाएगा होयसल, है ना, ऑप्शन आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, होयसल, ऑप्शन सी हो जाएगा, होयसल राज्य की राजधानी द्वार समुद्र था। वर्तमान अगर बात करें, वर्तमान की अगर बात करें तो आपका हेलेबिड है, ठीक है, इसका नाम क्या है, हेलेबिड है, जो कर्नाटक के हासन जिले में है, ठीक है, कर्नाटक के हासन जिले में आपका है, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित था, वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित था, ये कहाँ पर स्थित था? वल्लभी, वल्लभी गुजरात, याद रखिए वल्लभीपुर ये प्राचीन भारत का एक नगर था जो पांचवीं से आठवीं सदी तक का एक मैत्रक वंश की राजधानी रहा था। तो आपका बावन का ऑप्शन डी हो जाएगा, गुजरात हो जाएगा, ऑप्शन डी गुजरात हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस प्रभावी हुआ था, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, तो आपका जवाब कहाँ पर जाएगा? तो आपका जवाब जाएगा 18 को, ठीक है, 18 जुलाई, याद रखिए ऑप्शन आपका सी हो जाएगा 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। और ये अधिनियम आने के बाद जो गवर्नर जनरल का पद था ये खत्म, मतलब जो गवर्नर जनरल थे ना, बोलते हैं अंतिम गवर्नर, वो पद आपका खत्म हो गया था, है ना। और ऑप्शन आपके यहाँ पर सी सही हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है गदर पार्टी का मुख्यालय था, गदर पार्टी का मुख्यालय, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ पर था भाई? तो ऑप्शन आपका हो जाएगा San Francisco, San Francisco option A सही हो जाएगा, सैन फ्रांसिस्को आपका हो जाएगा, ए नंबर आपका सही हो जाएगा, जो कि 1913 ईस्वी में सोहन सिंह भटकाना ने Hindustan association of the Pacific Coast नामक संस्था की स्थापना की, ठीक है। और इस संस्था ने गदर नामक एक अखबार भी निकाला था, ठीक है। और कह सकते हैं इस संस्था का नाम भी गदर पार्टी पड़ गया, ठीक है। मुख्यालय आपके कहाँ पर है? सैन फ्रांसिस्को कहाँ पड़ता है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला पूछा गया है गदर पार्टी के नेता कौन थे? गदर पार्टी के नेता कौन थे? तो याद रखिए लाला हरदयाल, ऑप्शन बी लाला हरदयाल हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला है कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है? याद रखिए उड़ीसा में डेल्टा बनाती है, कौन सी बनाती है? तो उड़ीसा में आपके कौन सी? महानदी, वही तो निकलती है ना, वही तो बहती है वहाँ पर, आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर लंबी नदी आपकी है, है ना। और इस प्रकार से यहाँ पर आपका हो जाएगा कौन सा भी हो जाएगा महानदी, जो निकलती कहाँ से है, तो ये निकलती है आपके छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले के सिहावा श्रेणी से निकलती है। दक्षिण पूर्व को ओर जाती हुई कटक मतलब उड़ीसा से एक बड़ा डेल्टा का निर्माण करती है। इसके बाद कह सकते हैं बंगाल की खाड़ी में जाती है, मतलब डेल्टा बनाने के बाद बंगाल की खाड़ी में जाती है। अगला है कि क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व का दूसरा बृहत्तम महाद्वीप कौन सा है? दूसरा बृहत्तम महाद्वीप जो आपका है वो आपका कौन सा है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा कौन सा, पहला आपका एशिया, फिर आपका अफ्रीका, है ना, फिर आपका उत्तरी अमेरिका, फिर दक्षिणी अमेरिका, है ना। तो इस प्रकार से ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। क्रम याद है कि नहीं याद है? एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, आर्कटिक और यूरोप, फिर आपका ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। आर्कटिका मतलब अंटार्कटिका होता है जो पाँचवें नंबर का है। अगला है बेतवा नदी निकलती है, बेतवा नदी निकलती है, ये कहाँ से निकलती है? अट्ठावन का जवाब दीजिए। बेतवा नदी सॉरी निकलती, मिलती पूछा गया है, मिलती है ना, तो वैसे तो आपकी एमपी से निकलती है और यमुना में आपकी मिलती है, यमुना में मिलती है आपके हमीरपुर में, ठीक है, यमुना में आपकी मिलती है, हमीरपुर में आके मिलती है, उत्तर प्रदेश में मिल जाती है, ठीक है। और भी इसकी सहायक नदियां हैं जैसे केन बेतवा वगैरह यमुना में। अगला पूछा गया है भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? चलिए भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा जो आपकी है वो आपकी कौन सी है? तो याद रखिएगा उपजाऊ मृदा आपकी कौन सी हो जाएगा, यहाँ पर अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका हो जाएगा कौन सा भाई, यहाँ पर काली मिट्टी करेंगे या जलोढ़ मिट्टी करेंगे। तो भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? तो आपका जवाब देखिए यहाँ पर यह नहीं पूछा है सबसे ज़्यादा, मतलब कह सकते हैं सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा मिट्टी कौन सी है, इनमें पूछा गया है सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है। तो सबसे ज़्यादा उपजाऊ मृदा आप काली मिट्टी को देंगे। काली मिट्टी में आपकी उपजाऊ मृदा ज़्यादा होती है, इसमें बहुत प्रकार के यहाँ पर कह सकते हैं तत्व पाए जाते हैं। महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश ऐसे आपके क्षेत्रों में आपकी पाई जाती है। लेकिन अगर आपसे ये पूछा जाता, ये पूछा जाता कि सबसे ज़्यादा मृदा कौन सी है, तब आप जवाब देते किसे, जलोढ़ मृदा को। तब किसको देते, जलोढ़ मृदा को। अगर ये पूछ लेता उत्तर प्रदेश में तो आप जलोढ़ मृदा ही देते। और उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक कौन सी आपकी है उपजाऊ, तो आपकी जलोढ़, क्योंकि काली मिट्टी तो पाई नहीं जाती है इस कारण से, ठीक है। तो इसके अनुसार प्रश्न के अनुसार आपका इसको जवाब देना है बी वाला, ठीक है। अगला पूछा है मुद्रा के अवमूल्य का परिणाम है। मुद्रा का अगर अवमूल्यन हो जाता है तो इसका रिजल्ट क्या निकल के आता है, इसका परिमाण क्या निकल के आता है? तो क्या होता है, निर्या देश में निर्यातों को बढ़ाना और आयातों को घटाना। मतलब कह सकते हैं जो आपकी बिक्री हो रही है उसको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर सेलिंग करना, और जो आने वाली चीज़ है, है ना, जो खरीदते हैं वो कम कर दिया जाए, तो मुद्रा अवमूल्यन का परिणाम रिजल्ट अच्छा मिल के आएगा, ऑप्शन सी।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इलायची के उत्पादन के लिए पहचान नहीं रखता है? इलायची उत्पादन के लिए पहचान नहीं रखता है। इलायची आपकी केरल में होती है, इलायची आपकी कर्नाटक में होती है, इलायची तमिलनाडु में होती है, लेकिन उड़ीसा में नहीं होती है, डी नंबर। अगला है ह्यूमस का उदाहरण है ह्यूमस। ह्यूमस मतलब होता है ह्यूमिडिटी, इंग्लिश में बोलते हैं ह्यूमिडिटी, अर्थात यहाँ पर आपका हो जाएगा ह्यूमिडिटी, अर्थात ह्यूमस जो उदाहरण है वो किसका है, तो ये है मृदा संरचना का, मृदा संरचना का है। यहाँ पर ऑप्शन आपका ए हो जाएगा ह्यूमस, ठीक है। बोलते हैं ना बहुत गर्मी है, मतलब थोड़ा सा क्या होता है मिट्टी में थोड़ा सा एक नमीपन भी होता है, है ना, तो ह्यूमस आपका होता है आर्द्रता समझिए, ठीक है। अगला निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार अधिक है? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार अधिक है, ये जो विस्तार अधिक है ये कहाँ पर आपका है? तो यहाँ पर आपका जवाब, जवाब आपका तिरसठ का आपका बनेगा बी, आपके एशिया में, ठीक है, एशिया में है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार एशिया महाद्वीप में है, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक है? नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक की बात करते हैं तो आपका जवाब क्या हो जाएगा? जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा केरल, ठीक है, क्या हो जाएगा भाई? केरल हो जाएगा, याद रखिए केरल हो जाएगा, ठीक है। अगला है 2011 की जनगणना में उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक साक्षरता दर है? तो आपको पता है गौतम बुद्ध नगर, लेकिन ऑप्शन में नहीं है, तो उसके बाद कौन आता है? उसके बाद आपका कानपुर आता है, ठीक है ना। अगर बात करता जनघनत्व, तो जनघनत्व जो आपका है वो आपका गाजियाबाद का सर्वाधिक है, ठीक है ना। तो आपका यहाँ पर पूछा गया साक्षरता, तो ऑप्शन के अनुसार जवाब किसको देंगे? सी को दे देंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न पूछा है भारत में जनसंख्या घनत्व, भारत में जनसंख्या घनत्व जो है वो घट रहा है या बढ़ रहा है? तो यहाँ पर आपका क्या है, यहाँ पर जन जनघनत्व अगर आप समझ लेंगे तो समझ जाएंगे। मतलब क्या है, एरिया तो आपके यहाँ पर निश्चित है कि इतना एरिया है, है ना, एरिया निश्चित है। अब जनसंख्या जब ज़्यादा हो जाएगी तो जनघनत्व बढ़ता जाएगा, बढ़ता तो जाएगा ना, ऐसा तो नहीं कि जनसंख्या बढ़ेगी तो ये भी बढ़ता चला जाएगा एरिया, ज़मीन थोड़ा बढ़ती चली जाएगी। तो यहाँ पर निरंतर बढ़ा है, ठीक है, निरंतर बढ़ा है, तो ऑप्शन आपके यहाँ पर ए सही हो जाएगा, क्योंकि जब से यहाँ पर कह सकते हैं लगातार बढ़ोतरी हो रही है तो जनसंख्या घनत्व तो बढ़ ही रहा है। अगला पूछा गया है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? नगरीय जनसंख्या जो आपकी है वो आपकी कितनी है? तो ऑप्शन रेट आपके यहाँ पर डी हो जाएगा, इकतीस दशमलव दो प्रतिशत आपका जवाब सही हो जाएगा। अगला पूछा गया है भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा स्वीकृत है, वे आपके कौन से हैं?
मतलब कह सकते हैं समानता का अधिकार जो आपका दिया गया है वो आपके दो, आपके यहाँ पर ऑप्शन बी आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक आपके समानता का अधिकार का वर्णन किया गया है। मतलब जो आर्टिकल 14 है उसमें बोला गया है विधि के समक्ष समानता। आर्टिकल 15 में कहा गया है धर्म, मूल, वंश, जात, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर विभेद प्रतिबंधित है। 16 आर्टिकल जो आपका है वो लोक नियोजन के विषयों में अवसर की समानता। आर्टिकल 17 है अस्पृश्यता का अंत और आर्टिकल 18 है उपाधियों का अंत, ठीक है ना। चलिए अगला पूछा गया है, भारत के संविधान के निर्माताओं में मौलिक अधिकारों की अवधारणा को उधार लिया गया है। आपका संविधान चारों तरफ से मांग मांग कर इतना बड़ा कर दिया गया है ना, जो कि पूछा गया मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार कहाँ से हैं? तो आपके अमेरिका से हैं, यूएसए से हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा अमेरिका से हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपसे अगला पूछा गया है, है निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान के बाद में जोड़ा गया? संविधान के बाद में तो आपको पता है तिहत्तरवां संविधान संशोधन है ना, ये आपका हुआ था जिसमें से ग्राम पंचायतों का गठन भी हुआ था, ठीक है ना। फिर यहाँ पर आपका दिया है मुफ्त कानूनी सलाहकार, ये आपका पड़ता है आर्टिकल उनतालीस के चा में, उनतालीस के का में और तैंतालीस का, मतलब तीन आर्टिकल इसमें संशोधन हुए थे। मतलब यहाँ पर जो जोड़े गए थे तो बयालीसवें में जोड़े गए थे ये तिहत्तरवां संशोधन। ये यहाँ पर ऑप्शन दो हैं आपके, दो ऑप्शन आपके हैं जो नीति निर्देशक तत्व में जोड़े गए हैं। जो ऑप्शन आपका हो जाए कौन सा, ए और आपको सी लगाना है, ठीक है, ए और आपको सी लगाना है। अगला, उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश के प्रथम पुलिस संग्रहालय की स्थापना की गई? तो याद रखिएगा आपके गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश का प्रथम पुलिस संग्रहालय, तो आपका गाजियाबाद, ऑप्शन आपका यहाँ पर सी सही हो जाएगा। अगला पूछा गया है, कह रहा है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में आईटी सिटी की स्थापना की जा रही है, आईटी सिटी की स्थापना की जा रही है, कहाँ पर की जा रही है? तो आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी आपके लखनऊ में, ऑप्शन सी लखनऊ में हो जाएगा, लखनऊ। अगला है उत्तर Uttar Pradesh Ambedkar institute of technology for handicapped अवस्थित है। तो देखिए यहाँ पर आपका उत्तर प्रदेश होना चाहिए पूरी तरीके से, Uttar Pradesh Ambedkar institute of technology for handicapped अवस्थित है कहाँ पर? तो ये अवस्थित है आपके कानपुर में। हैंडीकैप कहाँ पर? कानपुर में, ऑप्शन सी कानपुर हो जाएगा। अगला पूछा गया है कर्मा एक लोक नृत्य है, कर्मा लोक नृत्य है, ये कहाँ का लोक नृत्य है? कर्मा लोक नृत्य कहाँ का है? तो आपके ऑप्शन आपका हो जाएगा यहाँ पर आपका ए नंबर आपके सोनभद्र और आपका मिर्जापुर, अर्थात पूर्वांचल क्षेत्र का है ना, पूर्वांचल क्षेत्र का हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पर आपका ए सही हो जाएगा। अगला है गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना उत्तर प्रदेश में की गई।
उत्तर प्रदेश में गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना उत्तर प्रदेश में की गई, ये आपके कहाँ पर की गई है? इस प्रश्न का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। इस प्रश्न का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है ना। हमने कई बार आपको पढ़ाया भी है, ठीक है ना। और यहाँ पर कह सकते हैं डेली, देखिए जितने लोग जुड़े हैं एक बार सभी लोग मिलकर वीडियो को लाइक कर दीजिए। जितने लोग जुड़े हैं सब लोग अगर थोड़ा थोड़ा वीडियो लाइक करेंगे तो संख्या तो बढ़ी जाएगी। चलिए, और यहाँ पर कह सकते हैं डेली पाँच बजे क्लास होती है, हमने बता दिया है। पीटी में जान लगा दीजिए, अगर आप पीटी क्वालिफाई कर ले गए तो जैसी ही पहली वैकेंसी आपकी आती है आप उसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर आप पीटी क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो भाई साहब आने वाली जो वैकेंसी है उसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे, तो फिर आपको बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा, है ना। इस कारण से पीटी मेहनत करिए और यहाँ पर जल्द ही आपको मैथ और रीजनिंग की भी क्लासें हम देने लगेंगे, ठीक है ना। तो आप लोग लगातार तैयारी करते रहिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए। Dev GK trick, Dev GK trick search करिए, सर्च करिए टेलीग्राम पे और आसानी से यहाँ पर टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, वहाँ पर नोटिफिकेशन वगैरह मिलता रहेगा, ठीक है। मिलते हैं नए वीडियो में, सभी को धन्यवाद, सभी को राधे राधे, गुड इवनिंग, सभी को राधे राधे, धन्यवाद।